durg में पीड़िता महिला से शादी का प्रलोभन देकर अनाचार के मामले में पद्मनाभपुर पुलिस ने एक आरोपी को धर दबोचा। वहीं इस मामले में पुलिस ने आरोपी को न्यायालय में पेश कर आगे की कार्यवाही की।
durg के पद्मनाभपुर थाने में युवती के अनाचार किए जाने का मामला सामने आया। आपको बता दें, शादी का प्रलोभन देकर युवती से दुष्कर्म करने की शिकायत के बाद पुलिस ने आरोपी नीलकंठ साहू को गिरफ्तार कर लिया। गौरतलब है कि मिली जानकारी के मुताबिक ग्राम धनोरा durg का निवासी है। इसकी दोस्ती वर्ष 2023 में एक इवेंट कार्यक्रम के दौरान हुई थी। वही जान से मारने की धमकी देकर लंबे समय से पीड़िता के साथ अनाचार करता रहा, जिससे परेशान पीड़िता ने घटना की शिकायत पुलिस में की और कार्रवाई की मांग की। पद्मनाभपुर टीआई ने बताया कि पीड़िता से आवेदन मिलते ही एक टीम गठित कर आरोपी की खोजबीन की जा रही थी। तभी मुखबिर से सूचना मिलने पर नीलकंठ साहू को durg पुलिस ने गिरफ्तार किया, जिस पर अपराध दर्ज कर आरोपी को माननीय न्यायालय में पेश किया गया। इस संबंध में durg सीएसपी मणिशंकर चंद्रा ने इस तरह की जानकारी दी।
अभी दो दिन पहले एक पीड़िता ने आके अपराध दर्ज कराया था कि शादी का झांसा देकर उनके साथ दुष्कर्म किया गया है, जिस पर त्वरित कार्रवाई करते हुए हमने आरोपी को गिरफ्तार किया है और उसको जेल भेजा गया। आगे नियमानुसार कार्रवाई की जा रही है।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.